दोस्तों आप अपने फ़ोन में जैसे ही ब्लूटूथ को ऑन कर कर यहाँ पर अपने फ़ोन में एयरपॉड्स को कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपके फ़ोन में एक प्रॉब्लम आती है। यहाँ पर एयरपॉड्स पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको कनेक्टिंग के ऑप्शन देखने को तो मिल जाती है, पर जैसे दोस्तों यहाँ पर ये कनेक्टिंग खत्म होती है तो यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है, कुड नॉट कनेक्ट। सेम यही प्रॉब्लम दोस्तों आपको बार बार आती रहेगी। जितनी मर्जी चाहे दोस्तों आप ब्लूटूथ को ऑन ऑफ कर कर भी देख लीजिए, फिर भी दोस्तों सेम यही प्रॉब्लम आएगी, आपके Airpods Connect नहीं होंगे। जितनी मर्जी बार दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। दोबारा से मैंने यहाँ पर आपको क्लिक कर कर दिखा दिया, सेम वही प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। अगर इस तरह की प्रॉब्लम दोस्तों आपको बार बार आ रही है तो आज की इस वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम 101% ठीक हो जाएगी। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। आपने क्या करना है, अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। चाहे आप कोई भी फ़ोन यूज़ करते हैं, सभी में दोस्तों सेम इसी तरह से आप इस सेटिंग्स को कर सकते हैं। इसके बाद आपने थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगी ऐप्स नाम से। तो यहाँ पर ऐप्स वाली ऑप्शन को आप अपने फ़ोन में ओपन करेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। साइड में आप देख सकते हैं योर ऐप्स की ऑप्शन देखने को मिलेगी। शो सिस्टम ऐप्स को यहाँ पर आपने एनेबल कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने ब्लूटूथ का जो एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर आप फाइंड करेंगे। फाइंड करने के बाद इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में ओपन कर लेंगे। ओपन करते दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स को कर देना है। थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक स्टोरेज की ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। स्टोरेज वाली ऑप्शन में ही आप सभी दोस्तों ने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों ब्लूटूथ का सबसे पहले क्लियर कैचे कर देना है। इसके बाद दोस्तों इसका क्लियर डाटा भी कर देना है। यहाँ से दोस्तों क्लियर डाटा करने के बाद आप यहाँ पर थोड़ा टाइम यहाँ पर वेट करेंगे तो इसके बाद यहाँ से आप बैक हो जाएंगे। अब आपने ब्लूटूथ को दोबारा से अपने फ़ोन में जाकर ऑन करना है। जैसे दोस्तों आप ब्लूटूथ को ऑन करेंगे और यहाँ पर अपने एयरपॉड्स को कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली दोस्तों आप देख सकते हैं आपके एयरपॉड्स यहाँ पर कनेक्ट हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने एयरपॉड्स पर क्लिक किया तो यहाँ पर ऑटोमेटिक कनेक्ट हो चुकी है। यहाँ पर हमारी बैटरी भी शो हो रही है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी इस प्रॉब्लम को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना और दोस्तों इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना।